Axis ace credit card. आज इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूं आप axis ace credit card को Google pay के माध्यम से कैसे अप्लाई कर सकते हो। इस कार्ड में आपको 2% अनलिमिटेड cashback मिलेगा किसी भी ऑनलाइन पेमेंट में, 4% cashback मिलेगा स्विगी, जोमेटो एंड ओला में, और 5% cashback मिलेगा अगर आप इस कार्ड को यूज़ करके Google pay के माध्यम से किसी भी बिल पेमेंट और रिचार्ज करेंगे तो आपको यहाँ पे 5% cashback मिलेगा। और इस कार्ड का जो ज्वाइनिंग फी रहेगा वो यहाँ पे 499 रहेगा। और अगर आप 45 डेज के अंदर अंदर टेन थाउजेंड रुपीज़ स्पेंड कर देते हो इस कार्ड से तो आपको ये कार्ड बिल्कुल फ्री में मिल जाएगा। और अभी आते हैं रिन्यूअल फी में। रिन्यूअल आपको यहाँ पे फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ पड़ेगा, पर अगर आप एक साल के अंदर 2 लाख रुपया तक स्पेंड कर देते हो इस कार्ड से तो आपको यहाँ पे कोई भी रिन्यूअल फी नहीं देने होंगे, ये कार्ड बिल्कुल फ्री हो जाएगा। इन दिस टाइम इस कार्ड को आप डायरेक्टली अप्लाई नहीं कर सकते हो। अगर बैंक की तरफ से इनविटेशन आता है तो ही आप इस कार्ड को अप्लाई कर सकते हो। अगर आपके पास Google pay अकाउंट है या फिर Axis Bank का कोई भी अकाउंट है तो आपको यहाँ पे इनविटेशन मिल सकता है। ज़्यादातर लोगों को Google pay में इनविटेशन मिल रहा है, मुझे भी यहाँ पे Google pay में इनविटेशन मिला है। तो मैं इस वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस दिखाने वाला हूँ आप Google pay की मदद से कैसे axis ace credit card को अप्लाई कर सकते हो। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। इस कार्ड को अप्लाई करने के लिए आप सबसे पहले Google pay ओपन कर लेंगे। उसके बाद थोड़ा सा स्क्रॉल करके नीचे जाएंगे तो आपको यहाँ पे एक मैनेज योर मनी का एक सेक्शन मिलेगा। उसके नीचे आप यहाँ पे देख पाएंगे गेट ए क्रेडिट कार्ड। अगर आपके पास इनविटेशन आया है तो आप यहाँ पे देख पाएंगे गेट ए क्रेडिट कार्ड का इस ऑप्शन को। तो आपको कार्ड को अप्लाई करने के लिए आप यहाँ पे गेट ए क्रेडिट कार्ड की ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। तो क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे अप्लाई नाउ का एक ऑप्शन मिलेगा। आप यहाँ पे अप्लाई नाउ कर देंगे तो आपके सामने आपका ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर शो होगा। तो आप यहाँ पे नीचे कंटिन्यू कर देंगे। उसके बाद आपका जो करंट एड्रेस का पिन कोड है वो आप यहाँ पे एंटर करेंगे। अगर आपका पिन कोड सर्विसेबल एरिया के अंदर होगा तो आप यहाँ पे नीचे नेक्स्ट कर देंगे, और अगर आपका पिन कोड सर्विसेबल एरिया के अंदर नहीं होगा तो आप इस एप्लीकेशन को नहीं कर सकते। उसके बाद आपका जो नेम है वो आप यहाँ पे एंटर कर देंगे, जैसे पैन कार्ड में लिखा है ठीक ऐसे ही आप यहाँ पे एंटर कर देंगे। उसके बाद नीचे आपका पैन कार्ड नंबर एंटर करेंगे, देन यहाँ पे नेक्स्ट कर देंगे। अभी आप यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट टाइप चूज करेंगे, आप सैलरीड है या फिर बिजनेसमैन है तो आप यहाँ पे चूज करके नीचे नेक्स्ट कर देंगे।
अभी आप यहाँ पे आपका जो मंथली इनकम है वो आप यहाँ पे एंटर कर देंगे। देन यहाँ पे नीचे नेक्स्ट करेंगे। तो आपका जो नेशनलिटी है वो यहाँ पे ऑटोमेटिकली इंडिया चूज रहेगा, तो आप नीचे नेक्स्ट करेंगे। उसके बाद आपका मैरिटल स्टेटस चूज करेंगे, आप मैरिड है अनमैरिड है आप यहाँ पे चूज करेंगे। देन नीचे नेक्स्ट। तो आप यहाँ पे आपका जेंडर चूज करेंगे, मेल फीमेल या फिर अदर्स। देन यहाँ पे नेक्स्ट करेंगे। यहाँ पे आप अपना डेट ऑफ बर्थ एंटर करेंगे, जैसे पैन कार्ड में है ऐसे ही आप यहाँ पे एंटर करेंगे। देन नीचे नेक्स्ट करेंगे। तो यहाँ पे आपको फैमिली डिटेल्स यहाँ पे एंटर करना होगा। तो सबसे पहले आपका मदर का फर्स्ट नेम एंटर करेंगे, उसके बाद आपका मदर का लास्ट नेम एंटर करेंगे। देन यहाँ पे आपका फादर का फर्स्ट नेम और यहाँ पे नीचे फादर का लास्ट नेम एंटर करेंगे। देन यहाँ पे नीचे नेक्स्ट करेंगे। अभी आपको यहाँ पे होम एड्रेस चूज करना होगा। तो उसके लिए आप यहाँ पे चूज एड्रेस पे क्लिक करेंगे। आपका एक एड्रेस यहाँ पे ऑटोमेटिकली शो होगा गूगल मैप से। अगर यही एड्रेस आपका होम एड्रेस है तो आप यहाँ पे ऐड कंप्लीट एड्रेस पे क्लिक करके उसको सेव कर लेंगे। और अगर आप चाहते हैं कि अनदर एड्रेस आप यहाँ पे ऐड करना चाहते हैं, ये एड्रेस आपका नहीं है होम एड्रेस, तो आप यहाँ पे चूज अनदर एड्रेस पे क्लिक करके आपका जो डिटेल एड्रेस है वो आप यहाँ पे एंटर करेंगे। जैसे कि flat number, street, area, landmark सब कुछ यहाँ पे एंटर करने के बाद आप यहाँ पे सेव एड्रेस पे क्लिक करेंगे। आपका होम एड्रेस यहाँ पे सेव हो जाएगा। उसके बाद आप यहाँ पे नीचे रेसिडेंस टाइप चूज करेंगे। आप इस जगह का ओनर है या फिर आप रेंट पे रहते हैं या फिर आपका पेरेंट का घर है, वो आप यहाँ पे चूज करेंगे। चूज करने के बाद आप यहाँ पे नीचे नेक्स्ट कर देंगे। अभी आपको यहाँ पे हाईएस्ट क्वालिफिकेशन चूज करना होगा। आप यहाँ पे हाई स्कूल पास है, ग्रेजुएट है या फिर पोस्ट ग्रेजुएट है, वो आप यहाँ पे चूज कर लेंगे। उसके बाद नीचे नेक्स्ट करेंगे। अभी आपको यहाँ पे बिजनेस डिटेल्स एंटर करना होगा, जैसे कि आपका बिजनेस नेम क्या है। उसके बाद आप यहाँ पे इंडस्ट्री चूज करेंगे, आप आईटी में काम करते हैं या फिर आप रिटेल शॉप ओनर है या फिर आप स्टॉक ब्रोकर है, वो आप यहाँ पे चूज कर लेंगे। उसके बाद आप यहाँ पे ओनरशिप टाइप चूज करेंगे, सोलो पार्टनरशिप है या फिर पार्टनरशिप है या फिर प्राइवेट लिमिटेड है, वो आप यहाँ पे चूज कर लेंगे। उसके बाद आपका बिजनेस कितने दिन यहाँ पे रन कर रहा है, यानी कि आप कितने दिन से ये बिजनेस कर रहे हैं, वो आप यहाँ पे एंटर कर देंगे। उसके बाद नीचे नेक्स्ट करेंगे। अभी आपको यहाँ पे वर्क एड्रेस चूज करना होगा, तो आप यहाँ पे चूज एड्रेस पे क्लिक करेंगे। उसके बाद एक एड्रेस ऑटोमेटिकली गूगल मैप से ले लेगा। अगर यही आपका वर्क एड्रेस है तो आप यहाँ पे ऐड कंप्लीट एड्रेस पे क्लिक करके इसको सेव कर लेंगे। अगर ये एड्रेस आपका वर्क एड्रेस नहीं है तो आप यहाँ पे चूज अनदर एड्रेस पे क्लिक करके आपका जो वर्क एड्रेस है वो आप यहाँ पे कंप्लीट एंटर करेंगे। उसके बाद आप यहाँ पे नीचे सेव एड्रेस पे क्लिक कर देंगे। आप आपके क्रेडिट कार्ड में कौन सी नाम आप यहाँ पे प्रिंट कराना चाहते हैं वो आप यहाँ पे एंटर करेंगे।
उसके बाद नीचे आप डिलीवरी लोकेशन चूज़ करेंगे। आप यहाँ पे होम एड्रेस पे चाहते हैं या फिर वर्क एड्रेस पे चाहते हैं, वो आप यहाँ पे चूज़ कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है Axis Bank चाहे तो सिक्स मंथ के बाद आपका जो क्रेडिट कार्ड लिमिट है वो इंक्रीज कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं तो आप यहाँ पे येस करेंगे, नहीं तो आप यहाँ पे नो कर देंगे। उसके बाद नीचे नेक्स्ट करेंगे तो यहाँ पे टर्म्स एंड कंडीशन आ जाएगा। आप इसको चाहे तो पढ़ सकते हैं, नहीं तो आप नीचे स्क्रॉल करके जाएंगे और यहाँ पे एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। तो आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, उस ओटीपी को आप यहाँ पे एंटर करेंगे। उसके बाद सबमिट एप्लीकेशन पे क्लिक करेंगे तो आपका एप्लीकेशन रिव्यू में चला जाएगा। 90 सेकेंड के बाद आप यहाँ पे जान जाएंगे आपका एप्लीकेशन अप्रूव हुआ है या फिर डिक्लाइन हुआ है। अगर आपका एप्लीकेशन अप्रूव हो जाता है तो Axis Bank आपको ई के वाई सी पेज पे रिडायरेक्ट कर देगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरा एप्लीकेशन यहाँ पे अप्रूव हो गया है और मैं यहाँ पे ई के वाई सी पेज में रिडायरेक्ट हो गया हूँ। तो आप यहाँ पे क्या करेंगे, नीचे कंटिन्यू की ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद आप यहाँ पे आपका आधार कार्ड नंबर एंटर करेंगे, देन यहाँ पे सबमिट कर देंगे। तो आपके आधार कार्ड के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक है उस पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। उस ओटीपी को आप यहाँ पे एंटर करेंगे। उसके बाद आप यहाँ पे सबमिट कर देंगे। तो आपसे यहाँ पे लोकेशन और कैमरा की परमिशन मांगेगा, आप इसको कंटिन्यू कर देंगे। जितने भी चेकबॉक्स यहाँ पे है उसको आप टिक करेंगे। उसके बाद नीचे I am ready की ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। तो थोड़ा टाइम वेट करेंगे तो आपके साथ एक Axis Bank का एजेंट कनेक्ट हो जाएगा और यहाँ पे आपका जो वीडियो केवाईसी है वो यहाँ पे स्टार्ट हो जाएगा। तो आपसे आपका नेम, आपका डेट ऑफ बर्थ पूछा जाएगा और आपका एक फ़ोटो क्लिक कर दिया जाएगा और यहाँ पे आपका जो पैन कार्ड है उसका एक फ़ोटो लिया जाएगा। उसके बाद आपका वीडियो केवाईसी कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद एक या फिर दो दिन बाद आपका जो कार्ड है वो यहाँ पे अप्रूव हो जाएगा और 15 से 20 दिन के अंदर आपका जो फिजिकल कार्ड है वो आपके घर में भेज दिया जाएगा। आशा करती हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और अगर आपके मन में कोई कन्फ्यूज़न है तो आप यहाँ पे comment करके पूछ सकते हैं।